दोस्तों, अगर आपका Demat Account Upstox में है तो दोस्तों हम आज की वीडियो में देखने वाले हैं कि आप अपना Demat Account कैसे पता कर सकते हैं। एंड दोस्तों दूसरा हम ये देखेंगे कि आपकी DP id क्या है। एंड तीसरी चीज़ और दोस्तों देखेंगे कि आपकी Client id क्या है। ठीक है, Client id आप कैसे पता कर सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए। दोस्तों जैसा कि हमने ये App open कर लिया है, हम App में ही देखने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ आपको जाना है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों इस टाइप से विंडो ओपन हो जाती है। एंड दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ आपको ऑप्शन मिल रहा है अपडेट फाइनेंशियल डिटेल्स, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये जस्ट ओपन होने लगता है। दोस्तों ओपन होने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ आपकी बेसिक डिटेल होगी, तो हमें Demat Account Number देखना है, तो हमें नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। तो आपको नीचे की तरफ आ जाना है। तो नीचे ही जैसे हम स्क्रॉल करेंगे ऐसे, तो आप यहाँ लास्ट में देखेंगे डीमैट डिटेल। तो दोस्तों आपको यहाँ दिखेगा डीमैट डिटेल। यहाँ आपको दिख जाता है कि जो आपका Demat Account है वो सीडीएसएल में है। एंड दोस्तों सीडीएसएल में फिर आप नीचे की तरफ देखेंगे Demat Account Number आपको यहाँ दिख जाएगा, जो कि सोलह डिजिट का है, सिक्सटीन डिजिट। ठीक है, तो पूरा ही सिक्सटीन डिजिट का जो है वो आपका Demat Account Number है। एंड दोस्तों अगर हम इसे दो पार्ट में डिवाइड करें, पहला जो एट डिजिट है वो आपकी DP id है। ठीक है, जो पहले आठ डिजिट हैं वो आपकी DP id है। एंड दोस्तों जो लास्ट के आठ डिजिट हैं लास्ट वाले, वो आपके Client id है। तो ऐसे ही आप इसे दो भागों में तोड़ सकते हैं। पहला आठ डिजिट आपकी DP ID and second आठ डिजिट जो है आपके Client id. तो इस तरीके से आप तीनों ही चीज़ एक ही अकाउंट नंबर में देख सकते हैं, Demat Account Number plus आपकी डीमैट आईडी प्लस आपकी Client id. तो दोस्तों DP ID plus client ID equal to आपकी Demat Account Number. ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ सिंपली देख सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी और आपके काम आई है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना ना भूलेगा। चैनल पर पहली बार आए तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।